हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। जैसे आप सब लोग को पता है COP26 चल रहा है ग्लासगो यूके में। तो इसके अंदर दोस्तों इंडिया ने अपने नेशनल नेशनल डिटरमाइंड Contributions उनको रिवाइज किया है और उसके अलावा पंच अमृत पंच अमृत पाँच मेगा अनाउंसमेंट लॉन्च किया है इंडिया ने, अनाउंस किया है। बेसिकली बड़े क्लाइमेट बेसिकली कमिटमेंट कह सकते हैं हम लोग, है ना। तो काफ़ी बड़ा अनाउंसमेंट है और बहुत आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में और आने वाले बेसिकली आप मान के चलो कि दस साल के लिए जो इंडिया के ये कमिटमेंट्स न्यूज़ में रहेंगे, इनके अराउंड बातें होगी और आने वाले टाइम में बोल बाय बोल कमेंट्री भी होने वाली है अलग अलग न्यूज़पेपर्स के अंदर। तो रिसेंट अनाउंसमेंट है, तो काफ़ी मेगा अनाउंसमेंट है क्लाइमेट चेंज के सिलसिले में इंडिया कमिटमेंट्स। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो पांच बिग अनाउंसमेंट अपन देखने वाले हैं। पांच क्या क्या अनाउंसमेंट है, इन्होंने नाम दिया है पंचअमृत। पंचअमृत है, पंचअमृत क्या क्या है वो अपन देखेंगे। तो पंचअमृत पे चलते हैं सीधे। सबसे पहले इन्होंने बोला कि डेवलप्ड वर्ल्ड जो है फाइनेंस करना चाहिए बेसिकली क्लाइमेट जो कमिटमेंट डेवलपिंग कंट्रीज़ के। उसके अलावा नेट जीरो 2070 तक अचीव होंगे और क्लीन एंड ग्रीन बाय 2030। ठीक है, अब अपन सीधे आ जाते हैं इधर मुद्दे पे, जो क्या पाँच, पाँच, पाँच पॉइंट रोड मैप क्या, बेसिकली पाँच पॉइंट कौन कौन से, पहले वो देख लेते हैं, बाकी बातें बाद में। सबसे पहले तो जो अभी हमारा 450 गीगावाट का जो रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट था 2030, उसको बढ़ा के 500 कर दिया है। ठीक है, non fossil based basically renewable energy हम 2030 तक अभी 500 गीगावाट की कैपेसिटी इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट पहला एनडीसी रिवाइज, पुरानी भी याद रखना, नई लिमिट भी याद रखना, साढ़े चार सौ से 500 हो गया। दूसरा नया इंपॉर्टेंट नेट जीरो के अराउंड इतनी सारी बातें चल रही थी, तो नेट जीरो का इंडिया ने बोल दिया कि हम लोग 2070 तक नेट जीरो अचीव कर लेंगे। ठीक है, और नेट जीरो का मतलब आपको पता होगा ही, ऐसी कंडीशन जहाँ पे man made green house gas emissions must be removed from atmosphere through absorption in process like photosynthesis और फिजिकल रिमूवल। यानी कि एक तो पेड़ वेड़ लगा हुआ आप है ना, या फिर carbon capture, carbon capture and storage के थ्रू, जहाँ पे आप नीचे कार्बन डाइऑक्साइड को आप वहाँ से एटमॉस्फेयर से निकाल के रॉक वगैरह में नीचे ज़मीन में आप स्टोर करते हो। तीसरे टारगेट की बात करें तो देखो रिन्यूएबल एनर्जी का जो हमारे इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी में जो टारगेट है पहले 40% था 2030 तक, उसको बढ़ा के 50% कर दिया गया। यहाँ पे भी नंबर अभी जो बढ़ाए वो अच्छे अच्छे लग रहे हैं देखने में, 50% बाई आधा करना 2030 तक, ऊपर देखा 500 करना 2030 तक, तो अच्छे अच्छे नंबर से नेट जीरो 2070 तक, सब नंबर याद रख, ईजी है। और एक नया इन्होंने एक नया एडिशनल एनडीसी अनाउंस किया है, ये पहले नहीं था बेसिकली था, बट ये नया यहीं से रेफरेंस अभी 2021 चल रहा है, वहाँ से बोला कि अब से लगा के 2030 तक हम लोग बेसिकली कार्बन एक बिलियन टन, एक बिलियन टन कार्बन इमिशंस में कट करेंगे। ठीक है, उसके अलावा हम लोग बात करें तो कार्बन इंटेंसिटी की, कार्बन इंटेंसिटी को हम लोग 2030 तक 45% से हम घटा देंगे। तो ये पांच पंच जो है इसके पांच मंत्र 5 point roadmap unveiled. तो याद रखना पुरानी भी और नई भी लिमिट दोनों, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है इसने, इंडियन एक्सप्रेस ने। तो मुझे लगा आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं में काम का रहेगा, तो इसीलिए मैंने आप सभी को साथ में ये आर्टिकल काम का लगा, मैंने इसलिए शेयर कर दिया फ्रेंड्स। तो अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आप सपोर्ट करते रहिए। इंपॉर्टेंट है पांचों के पांचों टारगेट्स आप याद रखना। इनका नाम जो है वो भी प्लस सारी सभी एस्पेक्ट्स यहाँ पे दिया गया है। वही पुराने टारगेट्स क्या थे कि हम लोग जो पहले साढ़े चार सौ से पाँच सौ गीगावाट और उसके बाद में चालीस परसेंट से पचास परसेंट, और पहले जो है यहाँ पे हमारा तैंतीस से पैंतीस परसेंट हम इमिशन इंटेंसिटी कम कर रहे थे, बट अभी करेंगे पैंतालीस परसेंट दो हज़ार तीस तक। तो इम्पोर्टेंट न्यूज़ आइटम है, आप इसको देख लेना, डिटेल में कवर कर लेना। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। India five point road map unveiled C O P twenty six में इंडिया ने बिग बड़े कमिटमेंट्स किए हैं, तो चर्चा में रहने वाला है। इंडिया बेसिकली सब वर्ल्ड को दिखा रहा है। बेसिकली जी ट्वेंटी में यही एक इंडिया ही था जो कि नेट जीरो पे इन्होंने कमिट नहीं किया था, लेकिन अभी कमिट कर दिया। मैं वीडियो एंड करता हूँ, काफ़ी लंबा हो गया है।